मैं ना किसी को क्रिटिसाइज़ करता नहीं हूँ, दिमाग आउट कितना भी हो जाए मैं किसी के भी अगेंस्ट कुछ बोलता नहीं हूँ, मैं बहुत पेशेंस रखता हूँ। पर कॉन्स्टेंटली AKSHAY KUMAR पे अटैक करने के पीछे ये जो प्रतीक सर है, मुझे समझ में नहीं आता कि इनको प्रॉब्लम क्या है। 3 या 4 दिनों में 4 वीडियोस, वो भी OMG 2 के अगेंस्ट, बॉयकॉट OMG 2 को, जैसे कि ये लोग, इन्होंने अब ठान लिए कि बॉयकॉट OMG 2 का कैंपेन बनाना है और बॉयकॉट ही करनी है, इस मूवी को डिजास्टर बनाना है इनको। ना इनको कोई टॉपिक का आता पता है, कुछ भी नहीं पता है, ट्रेलर आया नहीं अभी तक। कुछ जगह पे तो ये भी बोला जा रहा है कि कोई टॉपिक है ही नहीं है सेक्स एजुकेशन वाला। ये शायद ये भी सुना है कि जो चिल्ड्रन एग्ज़ाम के डर से सुसाइड करते हैं उस पर ये फिल्म है। हाँ, कु-, कुछ जगह पे डेफिनेटली आर्टिकल्स में ज़्यादा जगह पे सेक्स एजुकेशन क्यों इम्पोर्टेंट है यही बताया गया है। और मैं भी एग्री कर रहा हूँ ना बार बार कि भाई अगर महादेव जी के डायलॉग्स कुछ अलग होंगे तो इसका हाल पब्लिक ऑटोमेटिकली आदि पुरुष जैसा करेगी, लेकिन आप पहले से ही कैसे बोल सकते हो भाई? और कितनी बार बोलूँ कि भाई सेंसर बोर्ड ने ये सिर्फ जैसे आदि पुरुष के वक्त हुआ था वो चीज़ें ना हो इसीलिए पहले ही रिव्यू के लिए भेजिए। इसमें ये नहीं है कि उन्होंने मूवी देख के भेजा है, it's like कि सिर्फ रिव्यू के लिए भेजिए कि भाई ऐसा सच में है या नहीं। बाद में कल जाके जो वो रिव्यू की वो टीम आएगी वो एक रिपोर्ट देगी कि भाई ऐसा नहीं है, या आप रिलीज़ कर सकते हो या फिर ये चेंजेस करो बाद में रिलीज़ करो। पर यह है भाई कि 3-4 दिनों से मैं बोल, एक बार मैंने वीडियो बनाया है भाई, मतलब ठीक है आपको किसी के अगेंस्ट हेट है करो, मैं ये नहीं कह, कह रहा हूँ। इवन 2012-13 में जो AKSHAY KUMAR सर ने वो स्टेटमेंट दिया था, मैं उसके भी अगेंस्ट हूँ, मैं AKSHAY KUMAR सर को नहीं कर रहा हूँ डिफेंड, पर बार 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 बेवजह आपको नहीं पता है स्टोरी क्या है, आप अंदाज़ा लगा के, आप वीडियो में भी ये बोल रहे हो कि ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये मूवी इस पर है इस पर है। अरे अंदाज़ा से अच्छा है कि भाई पहले, पहले ट्रेलर तो आने दो, क्रिटिसाइज़ करने के लिए ट्रेलर आने तो दो। ट्रेलर में ऐसे चीज़ें समझ आ ही जाती है, ये नहीं कि भाई वो पूरा आ, क्या करते हाइड करेंगे। हाँ आदि पुरुष में उन्होंने किया था, लेकिन यहाँ पे इनको कुछ ना कुछ तो इम्पैक्ट डालने के लिए ट्रेलर में कुछ तो टॉपिक दिखाना ही पड़ने वाला है। ये नहीं कि भाई कुछ नहीं दिखाओगे तो पॉसिबल ही नहीं। AKSHAY KUMAR सर की लास्ट की 5 फिल्में पीटी है, उनको तो ज़रूरी है कि ट्रेलर थोड़ा इम्प्रेसिव होना चाहिए, थोड़ा सा तो टॉपिक दिखाएंगे वो। लेकिन ये है कि भाई रोज़ उसमें ये है इसमें ये है, जाके देखो 4-5 वीडियोज़ है उनके, 2 या 3 तो वीडियोज़ बड़े-बड़े 4.5 लाख सब्सक्राइबर वाले चैनल पे। भाई ठीक है ना, मैं भी एग्री भाई, मैं आपको पहले सपोर्ट कर लूँगा अगर इस टॉपिक जो हम सोच रहे हैं वो ऐसा नहीं निकला और भद्दा सा टॉपिक निकला, मैं आपको करूँगा भाई पहले सपोर्ट। और इवन ये जो AKSHAY KUMAR के फैंस है, मैं सीधी बात बोल रहा हूँ, AKSHAY KUMAR के फैंस बहुत ऑनेस्ट है, सीधी बात बोल रहा हूँ। अगर उनको भी ऑब्वियसली वो भी आपको सपोर्ट करेंगे, लेकिन पहले प्रूफ तो होने दो।
Review के लिए भेजा है, टॉपिक को लेके कुछ आता पता नहीं है। दो तीन मीडिया आर्टिकल्स ने ये भी बोला है कि टॉपिक ये है ही नहीं, पर नहीं, आपको करनी है, निगेटिविटी फैलानी है। और इतनी ज़्यादा फैल गई है ना निगेटिविटी OMG 2 की, सिर्फ ये नहीं है, ऐसे और पाँच सात नहीं, दस पंद्रह से भी ज़्यादा है वो यूट्यूबर्स। हाँ, और इसमें भाई वो बंदे भी है जो AKSHAY KUMAR का रोज़ विरोध करते हैं, जिनको भाई बहुत जवान पसंद है, जिनको आ, पठान पसंद आई थी, पाकिस्तानी प्रेम वाली, ये लोग भी इनको जानबूझ के साथ दे रहे क्योंकि इनको तो अक्षय के अगेंस्ट जाना ही है। तो इस बार ये समझ लो कि प्रतीक के नाम से जो भाव भाव करते हैं वो भी उसके ही साथ है इस बार, वैसे इनडायरेक्टली, क्योंकि वो कुछ ना कुछ वो भी ट्राई कर रहे हैं कि भाई AKSHAY KUMAR गिरना ही चाहिए कैसे भी। तो मेरा ये कहना है ना भाई, मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरा भी शायद व्यू चेंज हो सकता है अगर ट्रेलर थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो तो, पर नहीं होगा भाई। AKSHAY KUMAR सर पे थोड़ा बिलीव तो रखो। राम सेतु जिन्होंने निकाली, इतनी बेहतरीन मूवी निकाली, इवन प्रतीक ने खुद, प्रतीक सर ने खुद इस मूवी को अच्छा रेटिंग दिया था, इवन इसकी तारीफ भी की थी। वो ये तक बोले थे कि मैं सोच भी नहीं सकता था बॉलीवुड ये फिल्म बना सकती है। एंड AKSHAY KUMAR को भी उन्होंने क्रेडिट दिया था, डायरेक्टर को भी दिया था। और मैं खुद, मैं भी खुद शॉक्ड हो गया था कि भाई बॉलीवुड ने इतनी बेहतरीन फिल्म कैसे बनाई। पर भाई बनाई ना, इन्होंने ही बनाई ना, यही एक्टर थे ना, तो कैसे आप सोच सकते हैं कि भाई महादेव जी का अपमान इसमें होगा? ये पहले से ही कैसे सोच सकते हो भाई? AKSHAY KUMAR sir at present जिस करियर के स्टेज पे है ना, पांच फिल्में पीटी है, क्या आपको सीरियसली लगता है कि वह इस टाइप का कोई ऐसा रिस्क लेने की कोशिश करेंगे just because of this cheap Bollywood के जो पीपल है उनके लिए? सीरियसली लगता है? मुझे नहीं लगता है। देखो, हेट फैलाना है फैलाओ, ट्रेलर अगर आपने ट्रेलर, लेकिन आपको अगर टॉपिक ही नहीं, Teaser में क्या आपको समझ में आया भाई कि भाई आप इतना डायरेक्टली रोज़ रोज़ वीडियो वीडियो बनाओ ना भाई, अगेंस्ट वाले भी बनाओ, लेकिन आप टॉपिक को लेके बना रहे हो कि इसमें यही है L G B T Q, L G, मतलब चारों भी वीडियोस में मुझे जितना याद है, तीन या चार वीडियोस मैंने उनके पूरे वीडियो नहीं देखे, मेरे पास वक्त नहीं था वरना देख लेता, एक देखा था, लेकिन उन्होंने तो भाई स्टोरी तो बता ही दी, वो तो जाने दो, लेकिन तीन या चारों भी वीडियोस में उन्होंने एक ही टॉपिक पे बात की और सेम बात की है यार। मतलब उनके जो सब्सक्राइबर्स हैं वो सेम ही बात कर रहे हैं, मतलब सेम ही सुन रहे हैं वो चारों भी वीडियोस में। हाँ, एक आदमी के साथ उन्होंने चर्चा भी की वहाँ पे। और मैं सच्चे दिल से बोल रहा हूँ, इससे पहले भी मैंने कभी भी उनके अगेंस्ट कभी भी कुछ नहीं, और मैं आज भी उनके अगेंस्ट कहाँ कुछ बोल रहा हूँ, मैं तो सीधा उन, उनको ये बोल रहा हूँ कि भाई ट्रेलर तो आने दो। ट्रेलर आने के बाद, ट्रेलर सीधी बात है भाई, मैं एक सिंपल बात बोल रहा हूँ, अभी का जो लोग हैं ना वो सच में जागे हुए हैं। अगर ट्रेलर में सच में कुछ प्रॉब्लमेटिक हो हुआ ना, ये मूवी सामने से बैन दिखेगी आपको यार। लोग उस टाइप के नहीं कि भाई हमें एक्टर प्यारा है, ऑब्वियसली उन्हें भगवान प्यारे हैं, उस टाइप के अब लोग बन चुके हैं, उनकी मेंटेलिटी अब वो नहीं रही है जो 2013 से पहले हुआ करती थी। पर कहने का मतलब ये, उस टाइम पे रेडी टाइप की मूवी भी चल जाती थी, कोई ना कंसेप्ट ना कुछ ये ना ये। इस बार किसी का भाई किसी की जान की हालत देख लो क्या हुई। कहने का मतलब ये है कि लोग टॉपिक देखते हैं इस बार, तो इतना जल्दी रिएक्ट, देखो रिएक्ट करो ना आप, रोज़ करो, क्रिटिसाइज़ भी करो, पर एक, एक बार ट्रेलर तो आने दो। मुझे नहीं लगता है कि, और हाँ कुछ लोग ये भी बोल रहे क्योंकि वो पहले से ही बॉयकॉट का जो कमेंट डाला ना मेरे इसमें, डालो बॉयकॉट OMG 2 वाला कमेंट, लेकिन ये बात याद रखो अगर इसमें वैसा आप जो सोच रहे हो वैसा होगा ही नहीं तो किस बात का बॉयकॉट। मुझे पता नहीं ये बॉयकॉट AKSHAY KUMAR को लेके चल रहा है ये बाकी लोगों का, मैं प्रतीक सर को नहीं बोलूँगा इस मामले में, वो ऑनेस्टली उनको जो डर है वो जायज़ है, क्योंकि ऐसी भी फिल्में हैं बॉलीवुड ने जो लोगों को सी बनाया, आदि पुरुष थी, बहत्तर हुरे थी, नो डाउट उनका एजेंडा उन्होंने अलग ही <laughs> इवन अफवाह भीड़, मैं भी एग्री करता हूँ ना, एग्री कर रहा हूँ मैं, और बॉलीवुड धोखा भी दे सकते हैं ट्रेलर में, ये भी मैं एग्री करता हूँ कि भाई शायद ये भी हो सकता है कि टॉपिक OMG 2 का अलग ही दिखाएंगे और ट्रेलर में, और बाद में मूवी में आपको एक रियल कुछ ये देखने को मिलेगा। लेकिन मुझे पर्सनली AKSHAY KUMAR सर को लेके ये नहीं लगता है कि ये इतनी बड़ी रिस्क अपने लाइफ में पाँच पीटने के बाद, पांच फिल्में पीटने के बाद लेंगे यार, लॉजिक लगाओ। और उनको ये भी पता है कि सामने गदर 2 जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म है, तो वो इतनी बड़ी रिस्क क्यों लेंगे? क्योंकि भाई मैं सीधी बात बोल रहा हूँ, अगर ये मूवी में कुछ भी प्रॉब्लमेटिक होगा ना OMG 2 में, मैं सीधी बात बोल रहा हूँ, AKSHAY KUMAR के फैंस को बुरा भी लगे तो चलेगा, दो या तीन दिन के बाद मूवी ख़त्म हो जाएगी। थोड़ा भी उस टाइप का आप जो सोच रहे हो कि अक्षय, भाई देखो भगवान शिव को लेकर पहली बात तो मूवी मत ही बनाओ, और अगर बनानी ढंग से बनाओ, मैं सीधी अभी भी रिक्वेस्ट है मेरे। और बाय चांस अगर ये मूवी हम सोच रहे वैसी बनी होगी अच्छी, तो ये ब्लॉकबस्टर आएगी, पर अगर ये इसमें जो ये लोग सोच रहे हैं वैसी ब्लॉक वैसी टाइप के डायलॉग्स इसमें होंगे ना, मैं सीधा बोल रहा हूँ तीन दिन के बाद हर थिएटर ओनर गदर के शोज़ लगा देगा ये मूवी को पूरा ऑटोमेटिक, इसको कोई बॉयकॉट वॉयकॉट नहीं होगा, थिएटर में लोग आएंगे नहीं, सीधी बात थी। गदर 2 के शोज़ बढ़ जाएंगे और थिएटर ओनर्स को पैसा चाहिए रहता है, उनको हीरो नहीं चाहिए रहता है। मेन पैसा कौन सी मूवी देती है, वो एक दो महीना चला देंगे गदर 2 को, स्पेशली एटलीस्ट जवान आने तक गदर 2 को ही रखेंगे। फिर वो इतनी बड़ी रिस्क कैसे लेंगे भाई AKSHAY KUMAR सर, सोचो ना। वरना ओटीटी पे ही डाल देते ना, ओटीटी पे तो कोई बैन वैन नहीं रहता है। तो मुझे नहीं लगता है भाई कि ये है। और आप, मैं सिर्फ एक ही बात कहूँगा कि ट्रेलर आने के बाद ही आप वो क्रिटिसाइज़ करो ना। रोज़ मैं देख रहा हूँ एक वीडियो और उससे हो क्या रहा है मालूम है क्या, पहले से ही बॉयकॉट OMG 2 के ये लग रहे हैं। और सीधी बात है, बॉयकॉट से फ़ायदा OMG 2 को नहीं होगा, बॉयकॉट से OMG 2 को लॉस होगा। बॉयकॉट से फ़ायदा तभी होता है शायद जब मूवी सोलो रिलीज़ होती है, लगभग सोलो रिलीज़। यहाँ पे गदर 2 जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी आ रही है, अगर OMG 2 को बॉयकॉट कर दोगे ना, OMG 2 रहेगी ही नहीं कहीं की। आप मानो ना मानो भाई, बहुत इफेक्ट होगा। जो लोग ये कैंपेन चला रहे हैं इनको सपोर्ट मत करो। मैं अक्षय कुमार के फैंस को बोल रहा हूँ, हर एक वीडियो OMG 2 का शेयर किया करो। मैं व्यूज़ के लिए नहीं बोल रहा हूँ। इस मूवी के अगेंस्ट इतने लोग हैं कि मेरी अकेले की आवाज़ कुछ काम नहीं आने वाली अगर मैं सपोर्ट करता भी हूँ तो। इसलिए जितना ज़्यादा हो सके स्प्रेड करने की कोशिश करो हर एक वीडियो को। मैं सीरियसनेस समझो बात का, इसलिए बोल रहा हूँ बार बार। देखते हैं कि क्या होता है। मेरा पर्सनली उनको यही कहना है, लेकिन प्रतीक सर को, कि जब तक ट्रेलर नहीं आता है यार, आप, मुझे सही नहीं लगता है कि ट्रेलर नहीं आता है तो आप तब तक ना ही, मतलब इस टाइप का अगर जो आप कुछ कर रहे हो तो इससे हो क्या रहा है कि अभी से ही निगेटिविटी फैल रही है। और बाय चांस अगर राम सेतु जैसी ही निकली तो मतलब it's like कि एकदम बेहतरीन, सच में नॉर्मल मूवी निकली और सच में बेहतरीन निकली तो सच आप सोचिए कि आपको कितना बुरा लगेगा। यार विकीपीडिया में इस पे है मूवी का टॉपिक ये है, यार कोई भी लिख सकता है कुछ भी, यार विकीपीडिया तो एडिट हो सकती है, पर मान के चलो आप सोचिए कि आपको कितना बुरा लगेगा। तो यही कहना था बस, that's it, बाकी कुछ नहीं कहूँगा।